तुम ना आए हो तुम ना आओगे तुम ना आए हो।
Hi friends, स्वागत है हमारे YouTube channel editor Anand में। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस प्रकार का स्टेटस वीडियो बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ कि वीडियो को कैसे एडिट करना है। तो ऐसे स्टेटस वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है काइन मास्टर। तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन को दबा दो ताकि जब मैं कोई ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो बनाऊं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड, हम video editing के लिए अपने काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। फ्रेंड, हम अपने काइन मास्टर एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको 16.9 का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फ़ोटो का सिलेक्शन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने पाँच छः फ़ोटो का सिलेक्शन कर ले रहा हूँ। फ्रेंड, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फ़ोटोज़ और वीडियोज़ का यूज कर रहा हूँ उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अब फ्रेंड, यहाँ से आपको कट कर देना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब यहाँ पर हम फर्स्ट वाले फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें पेन एंड जूम में आना है। आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे बराबर कर देना है। उसके बाद फ़ोटो को हमें कुछ इस प्रकार से दोनों फिंगर से जूम करके अच्छी तरीके से अपने हिसाब से अपने फ़ोटो को एडजस्ट कर लेना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी एडजस्ट कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। सेकेंड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, सेम प्रोसेस करके उसी प्रकार से आपको अच्छे तरीके से फ़ोटो को एडजस्ट कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं सभी फ़ोटो को एडजस्ट कर ले रहा हूँ जल्दी जल्दी, ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने सभी फ़ोटो को अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लिया है। अब फ्रेंड, इसमें अपना इफ़ेक्ट डालेंगे। तो इफ़ेक्ट डालने के लिए यहाँ पर हमें इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम ट्रांजिशन इफ़ेक्ट में आ जाएंगे। तो यहाँ से हमें एक इफ़ेक्ट डाउनलोड करना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं उस इफ़ेक्ट का नाम बता दे रहा हूँ आपको कौन सा इफ़ेक्ट डाउनलोड करना है। तो फ्रेंड, यहाँ से आपको जूम स्लाइड वाला इफ़ेक्ट डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको इस स्टोर के ऑप्शन में जाना है, यहीं से आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ से इसे ओपन कर लेना है और यहाँ पर हमें फर्स्ट वाला कुछ इस प्रकार से दे देना है। देने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। सेकंड वाले प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और सेम प्रोसेस करके उसी प्रकार से यहाँ पर हम जूम स्लाइड वाले फोल्डर को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर हम सेकंड वाला दे देंगे। सेकंड वाला देने के बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो चलिए फ्रेंड, इसी प्रकार से मैं सभी फ़ोटो में अप्लाई कर ले रहा हूँ ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने सभी फ़ोटो में ट्रांजिशन इफेक्ट को अप्लाई कर लिया है। अब यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस वीडियो को हमें एक बार सेव कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे एक बार सेव कर ले रहा हूँ। इस वीडियो को सेव होने के बाद आगे की एडिटिंग होगी, तब तक हम वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमारा वीडियो सेव हो चुका है। अब यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर आपको बैक आ जाना है यहाँ पर होम स्क्रीन पर। उसके बाद यहाँ पर हमें फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें सोलह पॉइंट नौ का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हमने जो वीडियो एक्सपोर्ट किया था उसी को यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे ऐड कर ले रहा हूँ। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब यहाँ पर फ्रेंड इस वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें वैगनेट को कुछ इस प्रकार से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हम लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर ले रहा हूँ। ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से स्पीड स्क्रीन पे आना है और इसे फुल स्क्रीन कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर हम ब्लेंडिंग के ऑप्शन में आएंगे। आने के बाद यहाँ से हमें इसे स्क्रीन कर देना है कुछ इस प्रकार से। करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम फर्स्ट वाले वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से डुप्लीकेट एज लेयर बना लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है और इसे हमें कुछ इस प्रकार से छोटा कर लेना है और थोड़ा सा रोटेट करके लाना है, इस फ्रेम में सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर देना है। फ्रेम में सेट करते समय आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, नहीं तो आपका अच्छी तरीके से सेट नहीं हो पाएगा। अब यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको सेंड टू बैक कर देना है। उसके बाद इसे अच्छी तरीके से एडजस्ट कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर हमें क्रॉपिंग के ऑप्शन में आ जाना है। आने के बाद इसे अच्छी तरीके से क्रॉप कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको अच्छी तरीके से क्रॉपिंग कर लेनी है। करने के बाद यहाँ से क्या करना है, इस मैश को इनेबल कर देना है और फेदर को यहाँ पर हमें 25 कुछ इस प्रकार से कर देना है। उसके बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब यहाँ पर हम फिर से लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ से हमें इफेक्ट में आना है। उसके बाद यहाँ पर हमें बेसिक इफेक्ट में आना है। आने के बाद यहाँ पर हम फर्स्ट वाले को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है और इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे सेंड टू बैक कर देना है और इसकी ड्यूरेशन को खींचकर यहाँ पर एंड तक हमें कुछ इस प्रकार से कर देना है। करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें हम अपना टेम्पलेट वीडियो लगाएंगे तो उसके लिए यहाँ पर हम लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे। जाने के बाद यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे फुल स्क्रीन कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर हम एडजस्टमेंट में आ जाएंगे। आने के बाद हमें कॉन्ट्रास्ट को कुछ इस प्रकार से बढ़ा देना है और सैचुरेशन को भी थोड़ा सा बढ़ा लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। तो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें सॉन्ग अपने अकॉर्डिंग आप लगा सकते हो। तो सॉन्ग लगाने के लिए सबसे पहले इस टेम्पलेट को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसकी ऑडियो को हमें कुछ इस प्रकार से म्यूट कर देना है। म्यूट करने के बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो चलिए फ्रेंड इस वीडियो को हम थोड़ा सा आपको प्ले कर कर दिखाते हैं कि कैसा हमारा वीडियो बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड देख सकते हो हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। आप इसे व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा सकते हो या किसी फ्रेंड के पास शेयर भी कर सकते हो। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने हिसाब से रख सकते हो और सेव पर क्लिक कर देना है और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।